तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Examzest में। इस वीडियो में मैं आपको UP LEKHPAL का जो एग्ज़ाम होने वाला है 19 तारीख को, आपका 19 जून को, जो पिछली बार एग्ज़ाम हुआ था उसके अंदर मैथ के क्वेश्चन क्या थे और उनका लेवल क्या था, उसके आधार पर मैं आपको सवाल सोल्व कराने वाला हूँ। मेरे पास जो है ज़्यादा फैसिलिटी नहीं है कि मैं आपको बड़ी स्क्रीन पर, डिजिटल स्क्रीन पर सवाल सोल्व कराऊं, तो मेरे पास इतनी ही स्क्रीन है। और आपको अगर फ़ायदा लगता है तो आप चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। बेकार के कमेंट ना कीजिएगा कि आपने ये किया, आपने वो किया। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगती है तो देखिएगा, वरना नहीं देखिएगा। तो पहला सवाल इसके अंदर आप देख सकते हैं, एक त्रिभुजाकार खेत का परिमाप जो है वो दिया हुआ है 540 और उसकी जो भुजाओं का अनुपात है वो दिया हुआ है पाँच अनुपात बारह अनुपात तेरह। आप सभी को जानते हैं परिमाप जो होता है वो भुजाओं का जोड़ ही होता है। तो जो ये 540 है आपका, ये इन तीनों भुजाओं को जोड़ने के बाद ही आएगा। तो इन तीनों को अगर हम जोड़ेंगे पाँच, बारह, सत्रह और तीन और तेरह, तीस, यानी कि तीस ए आ जाएगा आपका। तो यहाँ से आप ए की वैल्यू निकाल लेंगे। ए की वैल्यू हो जाएगी आपकी यहाँ से अठारह, और अठारह के बाद आप सभी को पता है ये ट्रिपलेट है, यानी कि समकोण त्रिभुज बनाता है, यानी कि यहाँ पे तेरह आ जाएगा, यहाँ पे बारह आ जाएगा, यहाँ आपका पाँच आ जाएगा। तो आप सीधे त्रिभुज का क्षेत्रफल लगा दीजिए और लंबाई जो है इसका लंब जो है उसको अट्ठारह से मल्टीप्लाई कीजिए, फिर जो आधार है उसको अट्ठारह से मल्टीप्लाई कीजिए, क्योंकि जो ये ए की वैल्यू है, यानी कि जो x की वैल्यू आ रही है पाँच एक्स बारह ए, ये मैंने ए मान लिया है यहाँ पर। तो इसको जब आप सोल्व करेंगे, बारह छिक दो छिक बारह और अट्ठारह अट्ठारह का हो जाएगा आपका तीन सौ चौबीस, और तीस मल्टीप्लाई तीन सौ चौबीस आपका हो जाएगा, जो आपका सोल्व करने के बाद तीन चौक बारह के तीन दूनी छः और एक सात और तीन तिया नौ और जीरो, यानी कि नौ हज़ार सात सौ बीस आ जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन, ऑप्शन फर्स्ट में है। सेकंड सवाल की तरफ हम बढ़ते हैं। तो सेकंड सवाल के अंदर तीनों तीन संख्या है और तीनों संख्या का योग दिया हुआ है। इन सवालों को हमेशा इस तरीके से करते हैं, ए अनुपात बी अनुपात सी मान लेंगे और पहली और दूसरी संख्या का अनुपात दिया हुआ है यहाँ पर दो अनुपात तीन और दूसरी और तीसरी संख्या का अनुपात दिया हुआ है पाँच अनुपात आठ। तो यहाँ से हम संख्या का अनुपात निकाल लेंगे, जो कि आ जाएगा आपका दस अनुपात पंद्रह अनुपात चौबीस, आठ या चौबीस।
तो यहाँ के बाद इसने पूछा है कि तीसरी भुजा की संख्या बतानी है, तो इन सभी को हम जोड़ देंगे और इन सभी को जोड़ने के बाद हम रख देंगे तीन सौ बानवे के बराबर। तो इन सभी को अगर हम जोड़ते हैं तो हमारी आ जाएगा ये पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस और चार उनतीस, उनतीस और चार उनचास, उनचास एक्स आ जाएगा। तीन सौ बानवे के यहाँ पर रखेंगे तो हम इसको, और हम देख सकते हैं कि ये आठ गुने के लगभग है। उनचास का अगर हम आठ गुना करते हैं तो आपका तीन सौ बानवे आ जाएगा। तो उसके बाद हम आगे का प्रोसेस यहाँ पर करेंगे तो x की वैल्यू जो है वो आठ आ जाएगी और लास्ट में जो आपका रेशो आया था तीसरे का वो चौबीस आया था और आठ को हम तीन चौबीस से मल्टीप्लाई करते हैं क्योंकि वहाँ पर चौबीस एक्स था और x की जगह हमारा आया है आठ, तो आठ चौक बत्तीस का दो हासिल तीन, आठ दूनी सोलह और तीन बानवे, यानी कि ऑप्शन सी आपका जो है राइट हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल की तरफ हम मूव करते हैं। तो इसके अंदर बताया गया है कि देखिए सवाल को आपको समझना है, सवाल इजी है और आपको टारगेट करना है कि मैं 25 में से 25 सवाल यहाँ पे लाऊं, क्योंकि 25 में से 25 सवाल अगर अगर आप नहीं ला पाते हैं तो आप कहीं ना कहीं कंपटीशन से बाहर निकल जाएंगे, क्योंकि मेरिट बहुत हाई जा रही है आजकल। तो आपको 25 में से 25 सवाल एटलीस्ट मैथ में तो लाने होंगे। तो इसके अंदर लिखा हुआ है कि 930.25 के वर्गमूल में कौन सी सबसे छोटी भिन्न घटाई जाए जिससे प्राप्त परिणाम एक पूर्ण संख्या हो जाए। आप सभी को पता है 30 का जो स्क्वायर होता है वो 900 होता है और 31 का स्क्वायर जो होता है वो आपका इससे ज़्यादा होता है, यानी कि अगर आप 31 का स्क्वायर करते हैं तो वो 930 से ज़्यादा हो जाएगा। तो यानी कि ये कहीं ना कहीं इसके बीच में ही है। आपको स्क्वायर याद करने होंगे, कम से कम 25 से 30 स्क्वायर और 25 से 30 क्यूब आपको याद होनी चाहिए। तो आप जब इसका रूट निकालेंगे तो ये इसका स्क्वायर बनेगा, 30.5 का स्क्वायर बनेगा 930.25। तो जब हम इसमें से हाफ यानी कि एक बटे दो घटा देंगे तो आपका 30 रह जाएगा और 30 एक पूर्ण वर्ग संख्या है, इस वजह से इसका आंसर जो है एक बटा दो हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल की तरफ अगर हम मूव करते हैं तो नेक्स्ट सवाल के अंदर जो बताया गया है ये एक मिश्रण एनालिगेशन का सवाल है। इसको आप बहुत ही तरीके से कर सकते हैं, बाकी मैं आपको सिंपल तरीका बता देता हूँ। 300 ग्राम जो है वो टोटल आपका दिया हुआ है और उसके अंदर से 40% चीनी है। 300 का जब हम 40% निकालते हैं तो आ जाएगा 120।
ये हो गई चीनी आपकी, और नीचे जो बचा है आपका वो बचेगा 180 जो मिश्रण होगा बाकी का। अब इन्होंने क्या कहा है, चीनी को, एक मिनट यहाँ से ही बराबर हटाना पड़ेगा, चीनी 50% हो जानी चाहिए, यानी कि जब चीनी 50% हो जाएगी जो बची हुई चीज़ होगी वो भी तो 50% हो जाएगी, यानी कि यहाँ पे 50 यहाँ पे 50, काट के आ जाएगा वन बटे वन। तो चीनी में कितनी मात्रा मिलाई जानी है, तो ऊपर वाला चीनी था तो हम चीनी में प्लस कर देंगे एक्स, और जब हम एक्स की वैल्यू निकालेंगे यहाँ से तो यहाँ जाएगा 120 प्लस एक्स बराबर 180, और एक्स की वैल्यू यहाँ से हमारी आ जाएगी 60, तो 60 इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा आपका। ऑप्शन बी में सेकंड आंसर आप देख सकते हैं। ये है आपका 30 सवाल। एक पहिए की त्रिज्या जो है आर आपको दी हुई है 21 सेंटीमीटर, और जो आपको राउंड दिए हुए हैं वो आपको दिए हुए हैं 792। इन सवालों के अंदर आप यूनिट का बहुत अच्छे से ध्यान रखिए। देखिए मीटर में लिखा हुआ है और त्रिज्या दी हुई है सेंटीमीटर में, तो इसको सेंटीमीटर में बदलने के लिए आप अभी से अभी यहाँ 100 से मल्टीप्लाई कर लीजिए। उसके बाद बोला है कि कितने चक्कर लगाएगा, तो चक्कर तो आप जब भी लगाएंगे तो उसके परिमाप पे यानी कि उसके सरफेस पर ही लगाएंगे। तो यहाँ पे हम लगाएंगे जितने भी ये दूरी तय करेगा उसके बराबर में हम लगा देंगे two pi R formula, two pi R लगा देंगे यहाँ से। तो हमारे पास क्या है, आर भी है 21, और यहाँ से हमको क्या निकालने हैं, राउंड। तो राउंड जब हम यहाँ से निकालेंगे तो यहाँ से सात तीन इक्कीस हो जाएगा ये, और जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे ये सारी चीज़ें उठ के यहाँ पर आएंगी दो दो और तीन तीन, और यहाँ पे आपका हो जाएगा राउंड। तो तीन से जब हम इसको काटेंगे तो तीन दूनी छः हो जाएगा आपका, तीन छः अट्ठारह हो जाएगा और तीन चौक बारह हो जाएगा। तीन दूनी छः, तीन छः अट्ठारह, तीन चौक बारह। फिर हम इसे दो से काटेंगे तो दो एकम दो, दो तिया छः, दो दूनी चार। फिर हम इसे ग्यारह से अगर काटते हैं तो ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस, तो यहाँ पे हो जाएगा दो। तो फिर हम इसको काटेंगे छः। जैसे ही आप इसको काटते जाएंगे तो ये सब कट जाएगा और लास्ट में आपको बचेगा 600 राउंड, यानी 600 आपका जो है वो राइट आंसर हो जाएगा इस सवाल का।
नेक्स्ट सवाल है आपका थर्टी वन, एक स्कूटर को एक स्कूटर और एक मोपेड के मूल्य का अनुपात ये है। यदि एक स्कूटर का मूल्य मोपेड के मोटर के मूल्य से इतना अधिक है। इन सवालों में आपको कुछ नहीं करना, जो आपका अनुपात दिया हुआ है, जैसे आपको ये अनुपात दिया हुआ है नौ अनुपात पाँच, तो उसमें ज़्यादा बोला गया है, तो इन दोनों का अंतर क्या होगा आपका, इन दोनों का अंतर हो गया आपका चार, यानी कि चार एक्स, क्योंकि अनुपात में अनुपात में हम एक्स मानते हैं, तो चार एक्स की जो वैल्यू है वो बयालीस सौ दी हुई है आपकी। तो यहाँ से आप एक्स की वैल्यू आराम से निकाल लेंगे, चार एकम चार, चार पंजे बीस, ये निकल गई। और उसने क्या बोला है, मोपेड, मोपेड आपका लिखा हुआ है बाद में, तो मोपेड यानी की वैल्यू जो है, अनुपात जो दिया हुआ है पाँच, यानी कि एक्स को अगर हम पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे यहाँ पे तो आपका आ जाएगा जीरो पच्चीस और पाँच, यानी कि पाँच हज़ार दो सौ पचास आपका इस सवाल का आंसर आ जाएगा, जो ऑप्शन ए में है। इन सवालों के अंदर आपको कभी भी भिन्न को सिंप्लीफाई नहीं करना है। इस सवाल को करने से पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बता देता हूँ, जैसे कि यह इस तरीके से लिखा हुआ है, तो इसका मतलब है कि ये यही तो लिखा हुआ है, चाहे मैं ऐसे लिख दूँ चाहे मैं ऐसे लिख दूँ, बात तो एक ही है। तो इस सवाल के अंदर मैं सभी को अगर ऐसे लिखता हूँ तो पाँच प्लस तीन बटे चार प्लस चार प्लस चार बटे पाँच प्लस सात प्लस तीन बटे आठ, तो जो ये बची हुई संख्या हैं जिनके जो फ्रैक्शन में नहीं है उनको मैं जोड़ लूँगा, तो ये कितना आ जाएगा ग्यारह और पाँच सोलह आ जाएगा यहाँ पर। और बची हुई जो ये संख्या है इनका मैं एलसीएम ले लूँगा, तो एलसीएम इनका कितना आ जाएगा, अगर आप इनका एलसीएम लेंगे तो आपका एलसीएम इनका आ जाएगा, एलसीएम आप ले एलसीएम आप ले सकते हैं इनका चालीस आपका इनका एलसीएम आ जाएगा, चालीस आपका इनका एलसीएम आ गया। तो आप इनको सोल्व कर लीजिएगा, चालीस यहाँ पे आ जाएगा तीस, पाँच अट्ठे चालीस, तो यहाँ आ जाएगा सोलह, और यहाँ पर आठ है तो पाँच दिए पंद्रह, ठीक है। अब इनको आप जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा छियालीस, छियालीस और छियालीस और आपका पंद्रह कितना हो जाएगा, ये छियालीस और पाँच आपका इक्यावन, इकसठ बटे चालीस हो जाएगा, इकसठ बटे चालीस हो जाएगा।
सोलह प्लस इकसठ बटे चालीस आपका ये आ चुका है। इस चीज़ को हम याद रखेंगे। तो उन्होंने कहा है कि परिणाम तो भिन्न जोड़नी है, यानी कि कोई भिन्न इसके अंदर ऐड करनी है हमको। तो सोलह प्लस तिरसठ बटे चालीस, तो यहाँ पे हम इसको जब ऐड करेंगे, इस सवाल में कोई गड़बड़ हो गई है शायद, मैंने कुछ भूल लिया है, एक मिनट आप रुकिएगा। तो उसके अंदर क्या हुआ था, हमसे थोड़ा एलसीएम में गल, गलती हो गई थी। तो आप यहाँ पर इसको देख सकते हैं, मैं आपको बता देता हूँ। पाँच था आपका और आपका चार था और आपका सात और बाकी ये आपका तीन बटे फोर, चार बटे फाइव और थ्री बटे एट, ये आपका था। ये आपका सोलह आ जाएगा, एलसीएम आपका चालीस आ जाएगा और चालीस के बाद आपका ये हो जाएगा तीस और ये आपका बत्तीस आएगा यहाँ पर और ये आपका हो जाएगा पंद्रह। पूर्ण संख्या का मतलब होता है जो पूरी पूरी डिवाइड हो जाए। तो यहाँ पर आपका आ जाएगा सेवेंटी सेवन प्लस फोर्टीन, इसको आप सोल्व करेंगे तो आपका आ जाएगा सात सौ सत्तर, सात सौ सत्रह बटे चालीस। इसके अंदर ऐसी कौन सी संख्या हम ऐड करें कि ये पूर्ण संख्या हो जाए, तो हम तीन बटे चालीस अगर ऐड कर देंगे तो ये आपका हो जाएगा यहाँ पर सात सौ बीस बटे चालीस और ये कट के पूरी पूरी संख्या आपको दे देगी, तो यानी कि इसका सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगले सवाल की तरफ हम चलते हैं। तो इसके लिए आपको कुछ बेसिक्स पता होने चाहिए, जैसे कि थ्री एक्स को हम सत्ताईस को ऐसे लिख सकते हैं और जो नाइन लिया हुआ है उसको नाइन थ्री की पावर टू लिख सकते हैं और थ्री को ऐसे लिख सकते हैं। जब हम इस चीज़ को सोल्व करते हैं आगे यहाँ पे फर्दर, तो थ्री की पावर टू माइनस एक्स हम लिख सकते हैं और थ्री एक्स प्लस थ्री की पावर टू माइनस एक्स से हम इससे और इससे एक्स की वैल्यू निकाल सकते हैं। जो एक्स की वैल्यू आप निकालेंगे तो आपकी आ जाएगी एक बटे दो, और जब इस एक बटे दो को यहाँ पर आप पुट करेंगे तो एक बटे दो, तो ये आपका आ जाएगा यहाँ पर एक सोलह और ये सोलह ऊपर जाएगा तो आपका सोलह आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल की तरफ हम चलें तो यहाँ पर भी यदि एक वृत्त की परिधि उसके व्यास से इतना अधिक है तो वृत्त का व्यास ज्ञात कीजिए। देखिए ये बहुत ही अच्छा सवाल है, अगर आप इसको कर पाते हैं तो अच्छी बात है, वरना मैं आपको बता देता हूँ। देखिए जो आपका व्यास दिया हुआ है आपका व्यास जो दिया हुआ है उसको हम मान लेते हैं डी मान लेते हैं हम एक्स, और परिधि जो दी हुई है वो व्यास से 18.6 अधिक है। तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि x यानी कि व्यास से 18.6 अधिक है परिधि के, तो 2 पाई आर ऐसे लिख सकता हूँ। और r को मैं यहाँ पर x बटे टू लिख सकता हूँ, क्योंकि मैंने जो d है उसको x माना है। तो जब मैं r यहाँ से निकालूंगा तो x बटे दो हो जाएगी। तो यहाँ पे अगर मैं इसको हटाता हूँ तो x बटे टू हो जाएगी यहाँ पर। तो ये टू से टू यहाँ से कैंसिल आउट हो जाएगा और यहाँ पर आपका बचेगा x plus अठारह पॉइंट छः बराबर three point three point one four x. और जब यहाँ से मैं x की वैल्यू निकालूंगा आपकी, तो जब ये x इधर जाएगा तो आपका माइनस हो जाएगा, यहाँ पे प्लस था वहाँ पे माइनस हो जाएगा, तो आपका यहाँ से जो आंसर आएगा x का तो आ जाएगा अठारह पॉइंट छः बराबर है दो पॉइंट वन फोर एक्स। जब यहाँ से आप x की वैल्यू निकालेंगे, इसको डिवाइड करेंगे तो आपका आ जाएगा 8.68 सेंटीमीटर, जो आपके ऑप्शन सेकंड में है, तो आपका सेकंड ऑप्शन जो है वो राइट हो जाएगा। H C F L C M के जो सवाल हैं वो आपके इस बार भी अच्छे देखने के लिए मिल सकते हैं, लेवल अच्छा मिल सकता है उनका, तो आप H C F L C M के जो चैप्टर हैं उनको अच्छे से करके जाएं। जैसे कि ये सवाल है आपका, दो संख्याओं का महत्तम समावर्तक और लघुत्तम समावर्तक दिया गया है, यदि संख्याओं का अंतर 60 है तो संख्याओं का योगफल ज्ञात कीजिए। अब इसके अंदर आपको अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप इजीली बता देंगे कि अगर आपने एलसीएम को डिवाइड कर दिया है एचसीएफ से तो हमारा पाँच बारह दूनी चौबीस, जीरो और बारह चौक अड़तालीस, ये हमारा आ जाएगा संख्या, एक संख्या। लेकिन अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो आप यहाँ से इस सवाल को छोड़ देंगे और आपको कुछ पता नहीं चल पाएगा। तो यानी कि ये आपकी एक संख्या आ चुकी है और इसके अंदर जब आप डिवाइड करेंगे तो आपको पता है कि ये आपकी एक संख्या आ चुकी है और एक संख्या में से आप यहाँ से ऑप्शन उठाइए और चेक कर लीजिए कि किस चीज़ को अगर मैं टोटल रखता हूँ, जैसे मैं इसको टोटल मान लेता हूँ, ये थ्री फोर एट है, अगर मैं इसके अंदर से 204 को माइनस करता हूँ, ऑप्शन से आप इजीली कर सकते हैं। तो जब मैं इन दोनों को घटाऊंगा तो पहली संख्या ये आ गई, दूसरी संख्या ये आ गई, दोनों को अगर मैं माइनस करूँगा तो मेरा 60 भी आ जाएगा, और दोनों का अगर मैं एच सी एफ निकालूंगा तो एच सी एफ आपका 12 भी आ जाएगा। तो आप सवाल को छोड़ने की कोशिश ज़्यादा से ज़्यादा ना करें, उनको समझ के करने की कोशिश करें। ऑप्शन से भी आप सवालों को कर सकते हैं अगर आपका टॉपिक जो है वो क्लियर है तो। जैसे कि इसके अंदर आपका बताया गया है कि 36 सवाल में कोई व्यक्ति 8 रुपये में 10 वस्तु खरीदता है और उन्हें 1.25 प्रति वस्तु की दर से बेचता है, उसका प्रतिशत लाभ ज्ञात कीजिए। तो 8 रुपये में खरीद रहा है तो जाहिर सी बात है एक जो वस्तु है वो हमारी हो जाएगी 0.8 की। इसके अंदर आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना। और अब वो बेच रहा है 1.25 की, यानी कि 1.25 की बेच रहा है। अगर अगर हम इसको घटाएंगे, क्रय मूल्य ये था, विक्रय मूल्य ये हो गया, जब हम इसको घटाएंगे तो आपका 0.45 आ जाएगा। और 0.45 को जब हम इसके क्रय मूल्य से डिवाइड करेंगे, क्रय मूल्य तो 0.8 है, 0 है क्योंकि खरीद उतने में थी, और फिर 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका प्रॉफिट आ जाएगा। तो 0 से तो ये 0 दोनों कट जाएंगी, यहाँ से ये कट जाएगा। तो 850 को अगर 8 से मैं मल्टीप्लाई करता हूँ तो 8 पंजे 40, 8 सिंह 48 और 2/8 आएगा आपका, काट के 1/4 हो जाएगा। तो आपका सी ऑप्शन जो है वो एकदम राइट हो जाएगा। आप सवालों को समझ के करने की कोशिश करेंगे तो 25 में से 25 आराम से कर देंगे। सैंतीसवां सवाल, एक आयताकार मेज की ऊपरी सतह का परिमाप। अब देखिए ये ऊपरी सतह दे दी है, जबकि यह कुछ नहीं, उसकी ऊपरी सतह निचली सतह सब सतह एक जैसी होती हैं। और आपको फॉर्मूला भी पता होगा परिमाप का, टू प्लस ए बी बराबर अट्ठाईस। तो यहाँ से आप उसको, यहाँ से आप ए प्लस बी निकाल लेंगे तो आ जाएगा फोर्टीन। उसके बाद आपका क्षेत्रफल दिया हुआ है, तो आप सोचिए ऐसी कौन सी दो संख्या हैं जिनको जोड़ के तो चौदह है और गुणा करने के बाद अठारह है। तो आप बोलेंगे जी आठ और छः है हमारा, तो आठ सिंह अड़तालीस। अब आयत आपका इस तरीके से है, आठ ये हो गया आपका, छः ये हो गया, तो उसने विकर्ण पूछा है, विकर्ण ये हो गया। जब इसका स्क्वायर करेंगे, इसका स्क्वायर करेंगे, चौंसठ और स्क्वायर छत्तीस को जमा करके उसका रूट करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा आपका सौ, और सौ का रूट आपका आप जानते ही हैं दस हो जाएगा, जो कि आपके सवाल का आंसर भी है।
इजी सवाल है, इस बार थोड़े डिफ़िकल्ट और लॉन्ग सवाल आपको देखने के लिए मिल सकते हैं, तो आप घबराइएगा नहीं। देखिए, जब भी आपके सामने परसेंटेज के अंदर सवाल आ जाए तो आपको वैल्यू की ज़रूरत नहीं होती, जैसे कि इस सवाल में है। बजट से पहले किसी कार की कीमत तीस परसेंट बढ़ाती बढ़ाई जाती है और बजट में फिर तीस परसेंट बढ़ाई जाती है, यानी कि दो बार जो है कीमत बढ़ाई गई है। तो हमने पहले कीमत जो है वो लेट कर ली सौ, अब सौ को पहले हमने बढ़ा दिया एक सौ तीस, फिर बढ़ा दिया एक सौ दस, और यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, यहाँ पे आपको एक सौ से डिवाइड कर देना। जब हम इसको घटाएंगे, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, एक सौ तिरतालीस आ जाएगा। तो जब भी आपका सौ से ज़्यादा आता है तो आप सौ को इसमें से घटा दीजिए, यानी कि तिरतालीस आ जाएगा आपका आंसर। लेकिन आपका सौ से कम आता है तो आप सौ को उसमें से घटा दीजिए तो आपकी हो जाएगी हानि। अगर सौ पीछे रहेगा तो आपका होगा प्रॉफिट, यानी विरोध आपकी वृद्धि होगी। अगर सौ आगे रहेगा और ये संख्या घटेगी, ये सौ से कम होगी तो आपकी होगी लॉस, यानी कि कमी। थर्टी नाइन सवाल आप देख सकते हैं, ये साधारण ब्याज का है। कोई धनराशि साधारण ब्याज पर दस वर्ष में अपनी दुगनी हो जाती है, ब्याज की दर ज्ञात कीजिए। देखिए, इस सवाल को आप कैसे भी कर सकते हैं, अगर आपको ट्रिक नहीं आती तो आप इजीली इसको कर सकते हैं। जैसे कि ये अपने की दस वर्ष में दुगनी हो जाती है, दोगुनी हो गई तो ब्याज ये मिश्रधन है आपका, और आपने जो मूलधन माना है वो एक्स माना है, तो ब्याज आपका हो जाएगा एक्स, क्योंकि जो मिश्रधन है वो मूलधन में से घटता है तो ब्याज आता है, मूलधन आपका एक्स है और आपका दस वर्ष है टाइम, आपको पूछी है दर, तो यहाँ पे आपका आ जाएगा आर और डिवाइड में आपको हो जाएगा सौ, तो ये यहाँ से ये कट जाएगा, ये इससे ये कट जाएगा, यहाँ एक रहेगा, तो ये वैल्यू आ जाएगी आपकी दस, जो कि ऑप्शन बी में है। आपके पास और भी तरीके हो सकते हैं इसको करने के, लेकिन आप टाइम बहुत है तो इजीली अपने तरीके से करिए, क्योंकि आपको एक नंबर चाहिए, उसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं चाहिए, जल्दबाजी में आप गलती भी कर सकते हैं। अब जैसे कि फोर्टीन सवाल है, किसी संख्या के आठ परसेंट जोड़ने और तीन परसेंट घटाने से प्राप्त संख्या के बीच का अंतर चार सौ सात है।
इन सवालों में आपको कुछ भी नहीं करना होता। अगर जोड़ना लिखा हुआ है तो सौ को सौ का उतना परसेंट निकाल के जोड़ दीजिए, जैसे कि सौ का आठ परसेंट एक सौ आठ। फिर क्या कहा है, यहाँ पे एक्स जरूर मान लीजिएगा। फिर क्या कहा है कि तीन परसेंट घटा दिया गया है, तो तीन परसेंट घटाने का मतलब नाइन्टी सेवन एक्स, और ये किसके बराबर है, इसका अंतर, अंतर है तो माइनस अगर ऐड होता तो यहाँ प्लस हो जाता, अगर यहाँ पे जो योग लिखा होता तो। अब यहाँ से x की वैल्यू आराम से आप निकाल लेंगे, तो यहाँ पे x की वैल्यू हो जाएगी आपकी ग्यारह बट बराबर में चार सौ सात चलेगा। x की वैल्यू यहाँ आप निकाल लें ग्यारह तिया तिरासी और ग्यारह सत्ते सतहत्तर, ठीक है। तो x की वैल्यू आपकी ये आ चुकी है। और मूल राशि आपने पूछी है, तो मूल राशि आपने क्या की थी, सौ। अब सौ को इस सैंतीस से अगर मल्टीप्लाई करेंगे हम तो आपका कितना आ जाएगा, सैंतीस सौ। सिंपल, जो आपका ऑप्शन बी में है। सवालों को समझना इम्पोर्टेंट है, कर तो आप लेंगे ही। जैसे कि इकतालीस सवाल आपका है, एक त्रिभुज का परिमाप इतने सेंटीमीटर का है, फिर से वही सवाल आ गया, और इसका क्षेत्रफल तीस सेंटीमीटर है, यानी कि परिमाप भी तीस है और क्षेत्रफल भी तीस है। यदि त्रिभुज की सबसे बड़ी भुजा की लंबाई तेरह है तो त्रिभुज की सबसे छोटी भुजा की लंबाई ज्ञात कीजिए। अब आपके मन में एक सवाल आ गया होगा कि भुजा अगर तेरह है तो आपने जल्दी से जल्दी जो है राइट एंगल ट्रायंगल बना लिया होगा और यहाँ पे कर्ण की जगह तेरह रख दिया होगा, और तेरह के रखते ही आपने यहाँ पे पाँच और यहाँ पे आपने पाँच और बारह रख दिया होगा, ये बन जाएगा आपका ट्रिपलेट। ट्रिपलेट के बाद अगर आप इन सबको जोड़ते हैं तो आपका बन जाएगा तीस। अगर आप अब इनका क्षेत्रफल निकालते हैं तो भी आपका बन जाएगा तीस। और सबसे छोटी संख्या भुजा पूछी गई है तो आप बता देंगे इजीली पाँच है। अब यहाँ पर देखिए, कुछ सवाल तो पिछली बार जो थे वो बहुत ही इजी आए थे, लेकिन इस बार ऐसा देखना में नहीं मिलेगा। जैसे कि ये सवाल बिना पेन एंड पेपर का है। यदि किसी धनराशि पर ब्याज एक पैसे प्रति रुपये प्रति माह यानी कि महीने को है तो वार्षिक ब्याज दर का प्रतिशत क्या होगा। यदि एक महीने में, एक मंथ में एक परसेंट की दर से ब्याज है तो बारह महीने में कितना होगा, तो बारह ही तो होगा। तो इजीली आप इसको कर सकते हैं।
अब ये ज्योमेट्री का सवाल है, एक त्रिभुज ए बी सी में ए नाइन्टी डिग्री है, तो जल्दी से जल्दी आपने ये बना लिया, ए यहाँ पर हो गया, बी यहाँ पे हो गया, सी यहाँ पे हो गया, ये यहाँ पे नाइन्टी डिग्री। ए जो है आपका पच्चीस है, ये पच्चीस है और ये सात है, यानी कि कहीं ना कहीं आपका जो कर्ण दिया हुआ है वो पच्चीस है और आपका आधार जो दिया हुआ है वो सात। और आपको अगर ट्रिपलेट निकालेंगे तो जब कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर लंब का स्क्वायर निकालेंगे तो ये आपका चौबीस आ जाएगा। चौबीस आने के बाद उसने पूछा है टेन बी, टेन बी का आपको पता है लंब बटे आधार होता है, लेकिन यहाँ पर कोण नहीं है, यहाँ पर कोण है, तो जो कोण कोण से लगी हुई भुजा होती है वो लंब हो जाती है और उससे जो अलग भुजा होती है वो आधार हो जाती है। तो सात बटे चार आपका राइट आंसर हो जाएगा। फोर्टी फोर सवाल आप देख सकते हैं, इसके अंदर लिखा हुआ है पचास प्रेक्षणों के एक समूह का मानक विचलन है आठ, यदि प्रत्येक प्रेक्षण को दो से गुणा किया जाए तो मानक विचलन क्या होगा। जब भी मानक विचलन आपको दे दे और ये कितने गुना हो रहा है ये दे दे तो आप डायरेक्ट इसको मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, टू मल्टीप्लाई एट यानी कि सिक्सटीन। लेकिन अगर आपको माध्यिका दे दे और फिर बोलता है कि आपका इतना गुना हो जाए, माध्यिका को इतना गुना कर दे, तो इसके अंदर कोई भी चेंज नहीं आता। ये जितने भी आंकड़ों का है, अगर माध्यिका यहाँ पर आठ होती और दो गुना होता तो माध्यिका तब भी आठ ही होती, लेकिन मानक विचलन के अंदर वो उतना गुना हो जाता है। तो ये आप एक चीज़ याद रखिएगा। फोर्टी फाइव सवाल आप देख सकते हैं, एक व्यक्ति अपनी यात्रा का इतना भाग ट्रेन द्वारा और इतना भाग जो है कार द्वारा और शेष एक किलोमीटर पैदल चल कर तय करता है, वह कितनी दूरी तय करता है। इसके अंदर आपको देखो, अगर कुछ भी आइडिया नहीं आ रहा तो नीचे की जो संख्या है उनका एलसीएम आप ले लीजिए, तो एलसीएम आ जाएगा उसका बाईस, यानी कि फिर आप मानिए कि मान सकते हैं कि ये टोटल दूरी बाईस एक्स है। अब हम इसको कैलकुलेट करेंगे, अगर इस बाईस को इससे करते हैं दो मल्टीप्लाई बटे ये, तो यानी कि जो व्यक्ति अपनी यात्रा की है ट्रेन से तो उसने यात्रा की है चार किलोमीटर की। <clears throat> अगर कार से बात करते हैं सत्रह बटे बाईस बटे बाईस, ये इससे कट जाएगा तो यहाँ पे आ जाएगा सत्रह। तो इन दोनों को अगर हम जोड़ते हैं प्लस करते हैं तो आ जाएगा इक्कीस, और टोटल हमने कितना माना था बाईस, और एक हमारा शेष अभी बचता है, तो इसमें अगर हम जोड़ देंगे तो यानी कि हमारा जो टोटल डिस्टेंस था वो बाईस किलोमीटर आ जाएगा।
बहुलक के सवाल के अंदर आपको जो भी संख्या ज़्यादा बार रिपीट हो रही होती है उसको बहुलक कहते हैं, और आपको ये ऑप्शन से चेक करना होता है हमेशा अगर आपको जल्दी करना है। ये 25 में ए ऑप्शन में 25 लिखा है तो 25 इस सीरीज में 3 बार आया है तो यहाँ 3 लिख देंगे। 27 1 2 3 बार आया है, 27 भी 3 बार आया है। 26 आपका 1 2 3 बार आया है। 24 आपका जो है एक ही बार आया है। तो जाहिर सी बात है कि बहुलक आपका 27 है और ये दोनों चीज़ आपकी तीन तीन, तीनों चीज़ तीन तीन बार आ रही हैं, तो जाहिर सी बात है कि ये x जो है वो 27 ही होगा, क्योंकि बहुलक आपका सबसे ज़्यादा बार आने वाली संख्या होती है। इस सवाल के अंदर ये टाइम एंड वर्क का सवाल है। इसके अंदर आपको थोड़े सा मेहनत करनी होगी और थोड़ा सा सवाल को समझना होगा अच्छे से। जैसे कि इसके अंदर आपको पढ़ते हैं सवाल पहले, किसी काम में एक पुरुष एक महिला से दुगना कार्यरत है, यानी कि एक मेल जो है वो दुगना है एक फीमेल से, और एक महिला एक, एक लड़के से दुगनी है, तो यानी कि एक फीमेल दो फीमेल, एक फीमेल जो है ये आपका दो जो आएगा वो यहाँ पर आएगा बराबर करने के लिए, तो बॉयज़ यहाँ पर आएगा। यदि वे सभी अर्थात एक पुरुष एक महिला और एक लड़का मिलकर काम करते हैं तो चार दिन में काम समाप्त हो जाता है। चार दिन में आपका काम जो है वो समाप्त हो जाता है। तो वो पूछा है कि एक लड़का इस काम को कितने दिन में करेगा, तो आपको पता ही है, अब सबको आपको इक्वली करना होगा। तो जब एक आदमी आएगा वो दो महिलाओं के बराबर होगा, और जब दो महिलाओं के बराबर होगा तो वो चार लड़कों के बराबर होगा, क्योंकि अगर हम यहाँ पे दो कर देंगे तो यहाँ चार हो जाएगा। अगर यहाँ पे हम दो लिख देंगे तो यहाँ पे हमको दो से मल्टीप्लाई करनी होगी, जब भी तो बराबर होगा, तो यहाँ पे चार हो जाएगा। यानी कि एक पुरुष जो है, यानी कि हमको सभी के रेशो को बॉयज़ के रेशो के अंदर डालना होगा। तो एक मेल हो गया चार बॉयज़ के बराबर, और दो फीमेल तो हैं ही आपकी दो बॉयज़ के बराबर, और एक बॉयज़ तो एक बॉयज़ के बराबर होगा ही। और ये बंदे काम करते हैं चार दिन के अंदर, और एक बॉयज़ जो हमें निकालना है वो तो बटे में एक ही आएगा। तो यहाँ पे इनका एडिंग हो जाएगा सात और यहाँ पे हो जाएगा चार, एक का तो कोई नीचे फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो यहाँ पे आ जाएगा अट्ठाईस।
ये आपके कुछ स्टेटमेंट वाले सवाल हैं, इनको आप देख लीजिएगा। माध्यिका की अगर मैं बात करता हूँ, 49 सवाल है आपका। माध्य और माध्यिका का योगफल आपको बताना है। तो इसके अंदर आप माध्यिका अगर निकालेंगे तो सब सबसे पहले आपको इसको सीरीज में अरेंज करना होगा। पांच संख्या है तो सीरीज में आपने अरेंज कर दिया तो तीन आपका आ गया माध्यिका। और अगर आप माध्य की बात करते हैं तो सबको जोड़ के जितनी संख्या है आपको उससे डिवाइड करना पड़ेगा। तो छः और छः बारह और बीस, यानी कि बीस आपका हो गया, बीस बटे पाँच आपका हो गया मीडियन, और ये मीडियन आपका हो जाएगा चार। और आपकी जो माध्यिका है वो आपकी आई है तीन, और दोनों को जोड़ देंगे तीन प्लस तीन तो आपका आ जाएगा सात, जो ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है। ये फिर से लास्ट सवाल जो मिश्रण का सवाल है, साठ लीटर मिश्रण में अम्ल और पानी का अनुपात इतना है, यानी कि आप अनुपात को चेंज अगर करते हैं तो आप आ जाएगा कि अम्ल तो है चालीस और पानी है बीस, क्योंकि हम इसको इस तरीके से निकालते हैं ना कि अम्ल निकालना है तो अम्ल की वैल्यू है दो, टोटल वैल्यू है तीन, तो इसको इससे मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे और इसको निकाल देंगे, तो ऐसे कर करके हम दोनों की वैल्यू निकाल लेंगे जो मैंने यहाँ पे लिख दी है। तो यहाँ पे मैंने लिख दी है चालीस बटे बीस। उसके बाद क्या कहा है, इनमें कितना लीटर पानी मिलाया जाए, तो पानी हमारा क्या है नीचे वाला, तो पानी कितना मिलाया जाए पता नहीं है तो प्लस एक्स कर दिया मैंने, ताकि अम्ल और पानी का अनुपात जो है एक बटे दो हो जाए। अब इसको सोल्व करके एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे, एटी आ जाएगा यहाँ पे, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो, और यहाँ पे बीस प्लस एक्स आ जाएगा, तो एक्स की वैल्यू हमारी आ जाएगी सिक्सटी। तो सिक्सटी लीटर पानी जो है हमें ऐड करना पड़ेगा अगर हमको रेशो ये बनाना है तो। तो ये हो गया आपका सारे सवाल मैंने आपको करा दिए हैं इसके अंदर के। इसका लेवल थोड़ा आपका जो लेवल है इसमें इजी लेवल के सवाल हैं, क्योंकि ये 2015 का पेपर है, तो अब से तो लेवल जो अब एग्ज़ाम आएगा वो थोड़ा सा मॉडरेट लेवल होगा, सवाल उसके अंदर थोड़े लेंथी हो सकते हैं, कैलकुलेटिव हो सकते हैं। और बाकी मैं आपके सामने सवाल और जो भी आपके इम्पोर्टेंट टॉपिक्स होंगे वो लाता रहूँगा। तब तक के लिए आप सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। तब तक के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।